Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं kanpur University के कुछ Important question जो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं आपके एग्जाम के लिए। ठीक है, आप kanpur University से हैं तो 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करूंगा। ये Bsc 2nd year का पेपर है, Chemistry का फर्स्ट पेपर है, जिसे हम इनऑर्गेनिक Chemistry कहते हैं। क्या नाम आता है? इनऑर्गेनिक। स्टार्टिंग करने से पहले वीडियो मैंने कहा 2022 में आने वाले छपने वाले क्वेश्चन है, ये 2022 में छप रहे हैं, आपके पेपर में यही क्वेश्चन बनेंगे। आपको बस पहले तो बाद में बताएंगे उन क्वेश्चनों को, पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करो आप सभी लोग करो और बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो भी नोटिफिकेशन मिले वो आपको मिलना चाहिए। ठीक है, और एक वीडियो को लाइक करो, इतना आपको टाइम देता हूँ, करो। कर लिया या नहीं? करो यार, मैं बहुत देखो तुम्हारे लिए सब कुछ कर रहा हूँ मैं, ठीक है, तो सोचो यार थोड़ा सा, और इतना तो तुम्हें करनी चाहिए हेल्प। और बाकी वीडियो को शेयर कर देना एक बार, थोड़ा सा इतना और कर दो, ठीक है। फेसबुक चलाते हो, व्हाट्सअप चलाते हो तो अब डाल दो, आपके ग्रुप बने होंगे फ्रेंड के कॉलेज ग्रुप वगैरह, तो उसमें शेयर कर दो वीडियो को। देखो ये 2022 में आने वाले क्वेश्चन है, छप रहे हैं, इस बात को याद रखना, आपके पेपर में यही छप के आएंगे। आपको क्या करना है, अब आपको भरोसा कैसे होगा कि यार यही छप रहे हैं? बहुत सारे डाउट में रहते हैं, क्योंकि आप इसलिए डाउट में रहोगे क्योंकि आपने फर्स्ट ईयर का पेपर दिया नहीं था, आप प्रमोट हो गए, पास हो गए, अब आ गए आप सेकंड ईयर में, चिंता डबल हो गई, यार फेल हो जाता हूँ तो फिर से मुझे फर्स्ट ईयर में जाना पड़ेगा, यही तो चिंता आपको खा रही है ना। आप टेंशन मत लो, विश्वास करिए Paper Hacker पर, आपको भरोसा होगा और लास्ट तक आपको भरोसा निभाएंगे उसको। ठीक है, मैं आपसे ये कह रहा हूँ, आप अपने बुक को उठाइए, आप अपने नोट्स को उठाइए, मार्केट से जो भी सीरीज लेके आए उसको उठाइए, और उसमें आपको खुद भरोसा हो जाएगा कि हाँ ये Important question दे रहे हैं सर, बिल्कुल सही है, ये आएंगे, आपको खुद भरोसा होगा। कैसे भरोसा होने का कारण भी बता रहा हूँ। आपको क्या करना है, अपने बुक नोट सीरीज को उठाना है और उसको जो जो क्वेश्चन मैं आपको यहाँ बता रहा हूँ कि इन क्वेश्चनों को ध्यान से पढ़ना है। आप हमारे नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, नोट्स भी हमने बना के प्रोवाइड करा रखा है। नोट्स को आप ये देखोगे ना कि सबसे सरल भाषा में, सबसे सिंपल भाषा में आपको नोट्स मिल जाएगा। अब नोट्स आप कहां से लोगे? टेलीग्राम पर चले जाओ, टेलीग्राम का लिंक कहां है? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम पर जाओ, सारे नोट्स मिल जाएंगे। आप व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज कर दो, लिंक मेरा नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, व्हाट्सएप नंबर, आप वहां टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, सारे लिंक मिल जाएंगे, एमसीक्यू क्वेश्चनों के आने वाले लिंक मिल जाएंगे, और जो रिटन एग्जाम हो रहा है उसके Important question मिल जाएंगे, सारे क्वेश्चन प्रोवाइड करा रहे हैं। ठीक है, आपका भाई बहन हाई स्कूल इंटर में तो उनके लिए Important question दे रखे हैं, वो वीडियो देखें प्लेलिस्ट में जाकर, सारा कुछ बना रखा है यार हमने सिर्फ आपके लिए। अब यहाँ देखो, जो भी छात्र BSc 2nd year में है और Chemistry का फर्स्ट पेपर है, अपने बुक नोट्स ओपन कर लिया होगा। अब आपको वहां टिक लगाना है, क्या क्या टिक लगाना है देखो। देखो एक आध क्वेश्चन जो मैंने बताया है एक्स्ट्रा शायद आपके गेस पेपर में ना हो, कम हो, या फिर बहुत ज्यादा क्वेश्चन होंगे, मुझे पता है। मैंने तो केवल 18 से 20 क्वेश्चन दिए, ज्यादा नहीं देता, मेरा शौक नहीं है ज्यादा देने का, बस इतना ही क्वेश्चन पढ़ लोगे, आपको कोई फेल करने वाला पैदा नहीं है आपकी यूनिवर्सिटी के अंदर, ये मैं खुद कह सकता हूँ आपसे, समझ रहे हैं। तो आपको क्या करना है, देखो ध्यान से, मैं अब इंपॉर्टेंट ही क्वेश्चन दूंगा, बाकी कोई क्लास नहीं लेने वाला। बाकी जो टीचर हैं वो क्लास लेंगे आपकी, बाकी मैं आपका ये काम करूंगा Important question देने का। एग्जाम आपका आ गया तो इसलिए भाई थोड़ा सा फोकस देना पड़ेगा। अब आपको अपने बुक में ओपन करिए नोट्स वगैरह सीरीज जो भी गेस पेपर है, उसमें पहला क्वेश्चन को टिक लगाइए, जो कॉपर परिवार के एलिमेंटों को याद करो। कॉपर परिवार के एलिमेंट कौन कौन आते हैं? तो कॉपर परिवार के एक तो आता है कॉपर, दूसरा आता है सिल्वर, तीसरा आता है गोल्ड। ये तीन एलिमेंट होते हैं जो कॉपर परिवार के एलिमेंट कहलाते हैं। इनमें साड़ी, जो आवर्त सारणी है उसमें इसकी पोजीशन की विवेचना करनी है, मतलब कि उसमें स्थिति बतानी है कॉपर परिवार के एलिमेंटों की आवर्त सारणी में क्या विवेचना है, मतलब किस पोजीशन पर वो रखे गए हैं, वो आपको देखना है। समझ गए मेरी बात को? चलो अब यहाँ ठीक है, उसके बाद क्या करना है, देखो पहला क्वेश्चन पर आप टिक लगा लिया, हो गया ना। कॉपर फेरिमल तो पॉप, ठीक है, कॉपर हो गया, सिल्वर हो गया, गोल्ड हो गया, उनको आपको बताना है पीरियोडिक टेबल के अंदर पोजीशन क्या है। चलो उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन आप टिक लगाएंगे, लगाओ। दूसरा क्वेश्चन है आयरन, कोबाल्ट और निकल की स्थिति आपको बताना है कि भाई जो निकल है, कोबाल्ट है, ठीक है, और आयरन है, इसकी आवर्त सारणी में पोजीशन क्या है। आप क्वेश्चन पर टिक लगा लो। यदि जो क्वेश्चन आपके सीरीज में नहीं मिल रहा है उसको छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं, मैं ज्यादा नहीं कहूंगा कि भाई ये पढ़ लो, फोर्स दे रहा हूं कि पढ़ लो। आपके सीरीज में जितने क्वेश्चन मिल रहे हैं बस उतना टिक लगाओ। अभी मैं जो बोल रहा हूं उतना ध्यान रखो, जो जो क्वेश्चन आपको मिल जाए उन पर टिक लगा लेना, उससे रिलेटेड भी मिले ना तो भी टिक लगा लेना। इससे जैसे आयरन मिल गया, कॉपर मिला, लेकिन निकल नहीं मिला वहां, तो उसमें भी आप टिक लगा लेना। ये फिर आपको आयरन नहीं मिला, कॉपर कोबाल्ट मिल गया, निकल मिल गया, तो उस पर टिक लगा लेना, लगा लेना, अभी बता रहा हूँ बस। उसके बाद में पोजीशन में बताऊंगा, लास्ट से पहुंचने के बाद बताऊंगा कि अब आपको क्या क्या करना है, ठीक है। हमने लगा लिया इतना सब कुछ, समझ में आ गया आप सभी को। चलो लगाते रहना, जो जो मिल रहा है, और जो नहीं मिल रहा उसको छोड़ देना। मैं फोर्स नहीं दे रहा हूँ कि भाई ये भी लगाओ, लिख लो अलग से, मेरे नोट्स डाउनलोड कर लो, ऐसा कुछ भी नहीं कह रहा यार। आपका दिल करे कि हाँ Paper Hacker के नोट्स आपको काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे, आपकी फ्यूचर को बदल सकते हैं, तो आप डाउनलोड करना, जो जरूरी है किसी से नहीं है। ये क्वेश्चन को ध्यान से देखो, ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, देखो यहां बोल रहा है थ्री डी संक्रमण श्रेणी के तत्वों को गुणधर्म के आधार पर बताना है, कि थ्री डी संक्रमण श्रेणी के तत्वों को गुणधर्म के आधार पर बताना है, ठीक है। किसकी तुलना करनी है, गुणधर्म के आधार पर किसकी तुलना करनी है, फोर डी और फाइव डी श्रेणी के तत्वों से करनी है। किसकी, थ्री डी श्रेणी संक्रमण। आप जानते हैं जो थ्री डी श्रेणी के जो एलिमेंट होते हैं उसकी तुलना फोर डी और फाइव डी श्रेणी के एलिमेंट से करनी है। ये क्वेश्चन देखो आपके बुक में मिलेगा, ठीक है, आप टिक लगा लो, कोई दिक्कत नहीं है। <clears throat> संकुल क्या होता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन। कॉम्प्लेक्स क्या होता है, इसको आप अच्छी तरीके से देखेंगे, टिक लगा लो, आपके बुक में होगा, पक्का होगा। यदि नहीं है तो छोड़ दो, मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि होगा, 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 आप उसको टिक लगा लो, ठीक है। जो जो मिल रहा है उस पर टिक लगाइए, बाद में डिस्कस करेंगे हमें कौन सा छोड़ना है और कौन सा क्या पढ़ना है। बस अभी याद रखो कि जो जो क्वेश्चन आपको मिल रहा है, मैं आपको बता रहा हूं, उसको लगते रहो, और जो नहीं मिल रहा है ना उसको छोड़ते रहो, या फिर उसको क्या करना है, टिक लगा लो, या फिर किसी कॉपी में लिख लो, किसी कॉपी में लिख लो जो जो नहीं मिल रहा है, और जो मिल रहा है उस पर टिक लगा लो सिंपली, ठीक है। अब ध्यान रखना। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, द्वंगी यौगिक किसे कहते हैं। द्वंगी यौगिक को देख लेना, चलो इसको आप टिक लगा लो, यदि है, नहीं है तो छोड़ दो, ठीक है, छोड़ते रहो, कोई दिक्कत, छोड़ दो, बाकी जो नहीं मिल रहा है छोड़ दो, बाकी जो जो मिल रहा है आपके गैस पेपर क्वेश्चन बैंक में जो सीरीज लेके आए मार्केट में उस पर टिक लगाओ। उसके बाद में है वर्नर के उपसंयोजक सिद्धांत। उपसंयोजक सिद्धांत मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा जी आपके लिए, मोस्ट इंपोर्टेंट रहेगा, ठीक है, याद रखना बस। उसके बाद में है कीलेट यौगिक किसे कहते हैं, उसका वर्गीकरण करिए। कीलेट यौगिक क्या होता है उसका वर्गीकरण करिए, क्लासिफिकेशन ऑफ मैथ एंड उसको आप इंपोर्टेंट कैरेक्टर्स वगैरह मैथ वगैरह वो देखना है आपको, ठीक है, महत्वपूर्ण जो चीज टॉपिक होती है, ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट रहेगा ये वाला, इसको आप मोस्ट पे लगा देना मेरे दोस्त, इसको मोस्ट पे लगा देना। ये होता है संयोजक वंत सिद्धांत, इसकी सीमाएं लिमिटेशन के बारे में पूछता है, कहता है बैलेंस बॉन्ड थ्योरी जिसे हम बीबीटी कहते हैं, इसकी आपको लिमिटेशन के बारे में पूछता है कि सिद्धांत बताइए, साथ ही साथ उसकी लिमिटेशन मतलब कि उनकी सीमाओं का उल्लेख करिए, वर्णन करिए, ये मोस्ट इंपोर्टेंट। उदाहरण सहित आपसे पूछता है, एग्जाम्पल सहित, तो ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप टॉपिक को अपने गैस पेपर जो भी आप मार्केट से लेके आए उस पर टिक करेंगे। एक ये क्वेश्चन है जिसे कहते हैं लेंथेनाइड संकुचन क्या होता है या किसे कहते हैं और उनका कारण क्या होता है, वो प्रभावों के बारे में, उनके प्रभावों के बारे में देख लेना है। कौन सेक्शन बहुत जरूरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या है, देखिए एंटीनाइट एलिमेंटों के बारे में पढ़ेंगे। एंटीनाइट श्रेणी होती है, उस श्रेणी में जितने भी एलिमेंट आते हैं उनको याद करने की हमने ट्रिक बता रखी है। आप हमारे नोट्स को डाउनलोड कर लोगे ना तो वहां बड़े आराम से मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं मिलेगी। यहां देखो, यहां कह रहा है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के बारे में आप पढ़ेंगे। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है, परिभाषा पढ़ लो। परमाणु क्या होता है, एटम किसे कहते हैं, एटम कहते किसे हैं, और आयनिक त्रिज्या किसे कहते हैं। ये छोटी छोटी बातें होती है, ये आयनिक त्रिज्या मोस्ट इंपोर्टेंट है और ये एटमिक। अब यहां देखो संकरण निर्माण कैसे होता है, कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन, कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन किस तरीके से होता है, आप इसको याद करेंगे, संकल निर्माण बोलते हैं इसको, ठीक है। हम्म। उसके बाद में देखो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, इसको देखिए, यहाँ संकल होगा, संकरण नहीं होगा, संकल निर्माण बोलते हैं इसको, ठीक है। यहां देखो विद्युत रासायनिक श्रेणी, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है विद्युत रासायनिक श्रेणी, ठीक है, ठीक है। उसके बाद में आता है आईयूपीएसी नाम। आईयूपीएसी नाम पूछता है आपसे, लगभग में चार पूछेगा तो आधे आधे नंबर के होंगे, दो नंबर का आपको तो पूछता है पक्का। आईयूपीएसी नाम छोड़ भी दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं, उसके अथवा में भी क्वेश्चन आ जाता है, लेकिन आप इसको बनाना सीख गए थे तो काफी सिंपल तरीके से आपको मिल जाता है क्वेश्चन, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। आप हमारे नोट्स को डाउनलोड कर लेते हो तो वहां हमने खुद मेंशन कर रखे हैं कुछ इंपॉर्टेंट सवाल जो जो बार बार पूछता है, आप उसको नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ इसको देखिए, और एमसी क्वेश्चन जो भी आपका एमसी क्वेश्चन आ रहा है, एमसीक्यू आ रहा है, तो हमने उसके लिए पीडीएफ बना के डाल रखी है, आप वो ध्यान रखना, ठीक है। पीडीएफ एमसी क्वेश्चनों की पीडीएफ हमने डाल रखी है, आप उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए, यहाँ कह रहा है रिडॉक्स विभव क्या होते हैं, रिडॉक्स विभव एमसीक्यू जिसका भी आ रहा है वो एमसीक्यू वाला डाउनलोड कर लो, उसका महत्व, उनको उपयोग के बारे में। और यहाँ कह रहा है मानक हाइड्रो हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड क्या होते हैं, आप इसको पढ़ेंगे मानक हाइड्रोजन इलेक्ट्रोड की परिभाषा के बारे में, ठीक है। उसके बाद में आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बोलता है अम्ल और क्षार लुईस सिद्धांत, उनकी सफलताएं, उनका वर्गीकरण और उनकी सीमाओं के बारे में आपसे पूछता है कि जो अम्ल और क्षार का जो लुईस सिद्धांत, लुईस ने एक अम्ल क्षार का सिद्धांत दिया था, उस सिद्धांत का वर्गीकरण क्लासिफिकेशन क्या था, उनमें क्या क्या सफलताएं रही हैं और उनकी लिमिटेशन मतलब कि उनकी क्या क्या सीमाएं रही हैं, ये आप देखेंगे, ठीक है। यहां से क्लियर हो जाता है। चलो उसके बाद में हमें नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखना है, वो है अम्ल क्षारक अभिक्रिया। देखो अम्ल क्षारक अभिक्रिया किसे कहते हैं ये आप देखेंगे। अवक्षेप, यहाँ कह रहा है अवक्षेपण क्या होता है, अवक्षेपण अभिक्रिया के बारे में हम पढ़ेंगे, अवक्षेपण अभिक्रिया क्या होती है और संकुलीकरण अभिक्रिया क्या होती है, आप ये देखेंगे। संकुलीकरण अभिक्रिया को भी हम याद करेंगे। अवक्षेपण अभिक्रिया, अम्ल क्षार अभिक्रिया, संकुलीकरण अभिक्रिया, ये अभिक्रियाएं होती हैं, ये रिएक्शनें होती हैं जो हमें से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपके गैस पेपर में जो भी रिएक्शन यहाँ से मिलती है आप उसको नोट कर लीजिए, मतलब कि उस पर टिक लगा लीजिए, जो नहीं मिलती है उसको छोड़ दीजिए, ठीक है। जो जो मिल रही है उसको आप टिक लगाइए, क्योंकि मेरे हिसाब से काफी इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता रहा हूँ। आप बस इसको टिक लगा लीजिए, जो जो आपके गैस पर मिल रहा है वो पढ़ लीजिए, जो छूट रहा है उसको छोड़ दीजिए, बाकी हम डिस्कस करेंगे पीछे लास्ट में जाकर वीडियो के कि हमें क्या करना पड़ेगा, जो छूट गए उनका क्या करना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ देखो, उसके बाद में है सिक्कों से क्या समझते हैं। देखो यहाँ कह रहा है सिक्को है, सॉरी यहाँ कह रहा है सिक्कों से सोना, चांदी, कॉपर कैसे प्राप्त करते हैं। ये सिक्कों वाला छोड़ो, इसको छोड़ो यार, फालतू की चीजें दे रखी है। अब यहां देखो, इस क्वेश्चन को देखेंगे। हाँ देखो, गोल्ड का निष्कर्षण किस प्रकार से होता है, तो गोल्ड का निष्कर्षण आप देखेंगे, ठीक है, ऑरिफेरस जो क्वार्ट्स होते हैं उससे गोल्ड का निष्कर्षण किस प्रकार से होता है। मैकआर्थर फॉस्फेट की विधि, आपको इस विधि के बारे में, जो साइनाइड की विधि होती है उस साइनाइड विधि के बारे में एक्सप्लेन कर देना है। यहाँ कह रहा है संक्रमण धातु संकुल यौगिक, देखो संक्रमण धातु संकुल यौगिक से यौगिक का निर्माण करते हैं, जो संक्रमण धातु होती है वो संकुल यौगिक का निर्माण करते हैं। आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है, कि जो संकरण धातु होते हैं वो संकुल धातु का, संकुल यौगिक का निर्माण करते हैं, आपको एक्सप्लेन करना है। और लेंथेनाइड, लेंथेनाइड ऊपर बचे हुए हैं, लेकिन ये है लिगेंड। लिगेंड क्या होता है, लिगेंड की परिभाषा हमसे पूछ रहा है। लेंथेनाइड हम ऊपर बढ़ चुके हैं, लिगेंड के बारे में हमें यहां देख लेना, ठीक है, समझ में आ गया, लिगेंड पर टच कर लेना।
उसके बाद में एक क्वेश्चन ऐसा बनता है शॉर्ट में आपसे बनेगा, शॉर्ट में आपसे पूछेगा कि सी ओ टू प्लस यौगिक है, रंगीन होता है, बल्कि जेड एन प्लस सफेद या कोई इसके जगह पे कोई और भी दे सकता है, लेकिन ये टॉपिक बनता है एक छोटा सा बन देगा अति लघु उत्तरीय प्रश्न में, यदि बनता है छोटा सा, हो सकता है शॉर्ट में बने, ठीक है। उसके बाद में हमें क्या करना है, देखो ध्यान से, अब हमें क्या रह गया, अब यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन में टिक लगाएंगे। ये क्वेश्चन बोल रहा है, ये हमसे पूछ लेता है कि आचुंबकीय किसे कहते हैं, लौह चुंबकीय किसे कहते हैं और प्रति लौह चुंबकीय किसे कहते हैं। आप इसको जो भी आपको मिल रहा है, इनमें से जो भी क्वेश्चन आपको मिले उस पर टिक लगा लीजिए। अभी प्रेजेंट में अभी ये करना है, बस टिक लगाना है, बाकी कुछ नहीं सोचना, फालतू कुछ भी मत सोचना। मैं बोल रहा हूँ, अब जो टिक बोल रहा हूँ इतना टिक लगाओ जो जो मिल रहा है, ठीक है। उसके बाद में क्या है, यदि नहीं मिल रहा है तो मुझे कमेंट करो, पहली बात तो मिलेगा सारा, ठीक है, यही सभी सब है आपका। और यहाँ देखो उसके बाद में क्या है, ये क्वेश्चन पर टिक लगा लो आप। ये कह रहा है केंद्रीय धातु की प्रभावी परमाणु संख्या, जिसे हम ई ए एन कहते हैं, ई ए एन के बारे में आप पढ़ेंगे, ठीक है, कि केंद्रीय धातु की प्रभावी परमाणु संख्या जो ई ए एन है उसके बारे में एक्सप्लेन करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने क्या दे रखा है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आयनिक समव्यता के बारे में, जलीय समव्यता किसे कहते हैं, प्रकाशीय समव्यता और और त्रिविम समव्यता, ये चार समव्यता है। आपसे पूछता है, यहां से दो समयता पक्का आपसे देखने को मिलेगा। यदि चारों टॉपिक आपके दे रखे हैं तो चारों पर निशान लगा लेना, बस थोड़ी देर को, मैं आपको बता रहा हूं, बस थोड़ी देर को। लेकिन इसमें सबसे मोस्ट जो इंपॉर्टेंट है वो प्रकाशीय समव्यता, त्रिविमी समव्यता और आयनिक समव्यता है। बाकी साथ ही साथ यदि जलीय समव्यता हम एक बार पढ़ लेते हैं तो आपको ये सारी याद हो जाएंगी। एक बार पढ़ लें सर, आप बना बना के कर सकते हो। तो इसीलिए आपको पढ़ना सभी है जो बता रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि आपको देखो यार, आपको टॉप बनना है, मतलब अच्छे नंबर प्राप्त करना है, थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी, ये तो क्लियर है। अब उसके बाद में क्या है, यहाँ देखिए ये क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे कि अम्ल, देखो अम्ल और क्षार की जो कह सकते हैं जो आर्य नियम था उनकी अवधारणा दी गई थी, उसकी सफलताओं के बारे में याद करेंगे। और एक ये बहुत ज्यादा पूछा जाता है, ब्रेक कह सकते हैं जो ब्रेंस टेड लॉरी एक सिद्धांत था, उस सिद्धांत के बारे में पूछ लेता है। हो सके आपके बुक में ये दे रखा हो कि ब्रेंस टेड लारी जो सिद्धांत है, यदि दे रखा हो तो पढ़ लेना, ना दिया हो तो छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं है, यदि हो तो पढ़ लेना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कह सकते हैं लक्स फल्ड की जो संकल्पना थी, कॉन्सेप्ट था, उसको याद करेंगे, ठीक है। यूसे कह सकते हैं यूसेनोविक कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ेंगे, धारणा क्या थी, ठीक है, उस कॉन्सेप्ट को, इन दोनों कॉन्सेप्ट को अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। और लास्ट में बस ये क्वेश्चन पढ़ना है, बाकी कुछ नहीं देखना। ये पूछ लेता है कि HCl जल तथा द्रव अमोनिया दोनों ही, दोनों में ही प्रबल अम्ल है। कहता है कि HCl जल तथा द्रव अमोनिया दोनों में ही प्रबल अम्ल होते हैं, ये आपको बताना है, ठीक है। ये सिद्ध करने के लिए पूछता है, यदि हो आपके बुक में हो, शॉर्ट में दिया हुआ तो कर लेना, वरना इसको छोड़ देना। लास्ट में इसको मैं मोस्ट इंपोर्टेंट की संज्ञा दूंगा, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके लिए। ये कह रहा है कि डी ब्लॉक तत्व, डी ब्लॉक जो एलिमेंट होते हैं उनको हम संक्रमण तत्व भी बोलते हैं, संक्रमण एलिमेंट भी बोला जाता है। उसकी परिभाषा आपको बतानी है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसा होता है उन एलिमेंटों का, चुंबकीय गुण कैसा होता है और संकरणीय यौगिक कैसे होते हैं, कैसे बनते हैं ये, ठीक है। तो ये आपको कॉन्सेप्ट सेल्फ बताना है, बस इतना था आपको 2022 में आने वाला। अब हम बात करेंगे, आप ये सोच रहे होंगे कि आपने अब बताओ मुझे कितने क्वेश्चन, यदि मान लीजिए इसमें से 18 21 18 19 क्वेश्चन थे, लगभग में 20 क्वेश्चन होंगे, आपने सारे क्वेश्चन टिक लगाए, ठीक है, आपने सारे क्वेश्चन टिक लगाए। मान लीजिए इसमें से पांच क्वेश्चन नहीं फंसे, मैं बोल रहा हूं आपके गैस पेपर में पांच क्वेश्चन ना हो तो कितने रह जाते हैं, लगभग वही चौदह से तेरह से चौदह क्वेश्चन रह जाएंगे, तेरह से चौदह क्वेश्चन रह जाएंगे यदि पांच क्वेश्चन नहीं मिले तो। अब हमको क्या करना है, तेरह चौदह क्वेश्चन जो मिल गए उसको तो आपको अच्छे तरीके से पढ़ना पढ़ना है। अब उसके बाद में क्या करना है आपको, बाद में सिर्फ ये करना है, अब आपका दिल जो भी कहता है कि दो यार एक क्वेश्चन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वही गैस पेपर का जो आप पढ़ रहे हैं, जिससे आप कहते हो कि यार ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कि यार ये तीसरा भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब कि एक दो क्वेश्चन आपको लगते हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके हिसाब से जो भी लगते हैं, तो यार उसको भी परखिए ना, अपने आप को, अपने आप पर भी भरोसा रखिए थोड़ा सा, ठीक है, हर मतलब सब पे भरोसा रखिए थोड़ा थोड़ा। तो मैं वही कह रहा हूँ कि चौदह पंद्रह क्वेश्चन मैं जो दे रहा हूँ जो फंसते हैं आपके में वो पढ़ना है, बाकी एक या फिर दो क्वेश्चन जो भी आपका दिल करता है वो क्वेश्चन को एक्स्ट्रा पढ़ लेना। पढ़ के चले जाते हो तो मान लो वो गलती से आ भी जाता है, अथवा में भी आ जाए, मैंने भी दिए वो भी आ जाए, और उसकी अथवा में जो आपने पढ़ा है वो भी आ जाए, तो आप बना बना के तो कर सकते हो, जो आपको अच्छा याद हो वो कर देना, कोई दिक्कत नहीं है, समझ रहे हैं ना। तो इस तरीके से हमें पढ़ाई करनी पड़ेगी, तब कुछ अच्छा हो पाएगा। कोई भी दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, व्हाट्सअप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम पर जाकर नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं, और कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। Thank you for watching video, bye bye दोस्तों। अभी चैनल को सब्सक्राइब करेंगे सभी लोग, समझ रहे हैं ना मेरी बात को, करो फटाफट करो, उसके बाद वीडियो को बंद करेंगे हम लोग। चैनल को अभी सभी लोग सब्सक्राइब करो और एक बार वीडियो को लाइक कर दो, लाइक करो वीडियो को, ठीक है।